हेलो फ्रेंड, मैं Vimal Agrawal, welcome to this channel. आज हम इस वीडियो में कुछ फार्मासिस्ट की वैकेंसियों के रिगार्डिंग बात करेंगे। जैसे कि आप सब लोगों को पता है, हम इस चैनल के माध्यम से स्टेट और Central Government में निकली हुई फार्मासिस्ट की वैकेंसियों के रिगार्डिंग वीडियो अपलोड करते रहते हैं, चाहे वो फार्मासिस्ट की वैकेंसी हो या फिर उस फार्मासिस्ट से रिलेटेड कोई भी वैकेंसी हो, फार्मा फील्ड की वैकेंसी जो भी आती रहती है, हम उनके उनसे रिलेटेड वीडियो अपलोड करते रहते हैं। तो यहाँ पर जो वैकेंसी निकली हुई है, ये सीनियर फार्मा Pharmacopoeial Associate की वैकेंसी ये निकली हुई है, जो कि इंडियन pharmacopoeia commission में ये वैकेंसी रहने वाली है। हम इससे रिलेटेड जो भी डिटेल्स है उसको जान लेते हैं आगे। तो ये जो डिपार्टमेंट रहता है ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का डिपार्ट, डिपार्टमेंट है, जो कि इंडियन Pharmacopoeial commission के अंडर में रहता है। यहाँ पर जो वैकेंसी निकली हुई है ये सीनियर Pharmacopoeial Associate की जॉब ये वैकेंसी रहने वाली है। आगे हम बात कर लें तो पोस्ट आपको क्लियर यहाँ पर मेंशन किया हुआ है, एज की लिमिट भी यहाँ पर बता दी है जो कि है 35 ईयर एज जो है उसकी लिमिट यहाँ पर क्लियर कर दी है। सैलरी भी 40,000 आपको क्लियर कर दी है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया का बात कर लें, मींस की क्वालिफिकेशन की बात कर लें, तो आपके पास में मास्टर इन वेटरनरी साइंस होना चाहिए या फिर एमएससी होना चाहिए एनिमल बायोटेक्नोलॉजी में, या फिर ओनली एमएससी आपके पास में बायोटेक्नोलॉजी में है तो आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। बेसिकली यहाँ पर फार्मेसी से रिलेटेड कोई भी यहाँ पर एलिजिबिलिटी इन्होंने नहीं रखा है, बट यहाँ पर ये जो डिपार्टमेंट है ये फार्मेसी से ही बिलोंग करता है। इंडियन फार्मा Pharmacopoeial commission का ये डिपार्टमेंट है, ये फार्मेसी का ही डिपार्टमेंट रहता है। बट यहाँ पर जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है अकॉर्डिंग टू जॉब और अकॉर्डिंग टू रिसर्च एसोसिएट, यहाँ पर जो इन्होंने एलिजिबिलिटी रखी है वो इन्होंने जो रखी है वो master in veterinary science and MSc in animal biotechnology और एमएससी इन बायोटेक्नोलॉजी। देन उसके बाद एक्सपीरियंस भी मैंडेटरी है। अगर आपके पास में एमएससी कैंडिडेट हो, अगर आपके पास में एमएससी है तो आपको यहाँ पर 5 ईयर एक्सपीरियंस होना ज़रूरी है इस वैकेंसी के लिए अप्लाई करने के लिए। और आपके पास में मास्टर इन वेटरनरी साइंस है तो आपके लिए ओनली 3 ईयर एक्सपीरियंस मैंडेटरी है, जो कि एनालिसिस और रिसर्च में आपके पास में होना ज़रूरी है। प्लेसिंग ऑफ पोस्टिंग की बात करें तो आपका जो पोस्टिंग रहेगी वो यहाँ पर गाजियाबाद में पोस्टिंग रहेगी। गाजियाबाद में इनका इंडियन Pharmacopoeial commission का जो डिपार्टमेंट है, आईपीसी का डिपार्टमेंट है गाजियाबाद में, वहाँ पर आपकी पोस्टिंग रहेगी। किस तरीके से वैकेंसी के लिए अप्लाई करना है वो हम बात कर लेते हैं। वीडियो को पॉज करके जॉब के जो डिस्क्रिप्शन है वो आप रीड कर लीजिए, यहाँ पर पॉइंटों में दिए हुए हैं, फर्स्ट सेकंड थर्ड एंड यहाँ पर पीरियड्स ऑफ इंगेजमेंट की भी बात की गई है कि कब तक ये आपको वर्किंग पीरियड के लिए अपॉइंट करेंगे। कॉन्ट्रैक्ट बेसिस की वैकेंसी है, 1 ईयर के लिए मिनिमम अपॉइंट किया जाता है। देन उसके बाद में आगे की जो बिहेवियर और जो चीज़ें रहती हैं उसके अकॉर्डिंग ये आगे भी आपको अपॉइंट कर लेते हैं। मिनिमम जो अपॉइंटमेंट रहता है वो वन ईयर का अपॉइंटमेंट रहता है। कॉन्ट्रैक्ट बेसिस जो जॉब होती है उनके लिए जनरल इंस्ट्रक्शन जो दिए हुए हैं, वीडियो को पॉज करके आप प्रॉपर तरीके से रीड कीजिएगा इनको। देन अगर हम आगे बात कर लें कि किस तरीके से अप्लाई करना है, तो इस वैकेंसी की सॉरी इस पेज की लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड हो जाएगी। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाने के बाद पेज की लिंक पर क्लिक करेंगे तो ये पेज ओपन हो जाएगा और ओपन होने के बाद में इसके रूल्स रेगुलेशन जो भी हैं, जो भी इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं वो पढ़ते हुए जब आप नीचे की तरफ आओगे स्क्रॉल डाउन करते हुए, तो आपको लिखा हुआ मिलेगा अप्लाई ऑनलाइन। इस पर क्लिक करेंगे तो आप इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर पाएंगे। बट आपको ये ध्यान रखना है 7 जनवरी 2022 से पहले आप इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। इसकी लास्ट डेट है सबमिशन की एप्लीकेशन फॉर्म की, जो कि 7 जनवरी 2022 है। हम देख लेते हैं किस तरीके से अप्लाई करेंगे। ऑनलाइन अप्लाई पर जिस तरीके से हमने क्लिक कर दिया है, एक नया यहाँ पर पेज ओपन हो रखा है। अब इसमें जो जो रिक्वायरमेंट है वो आपको फिलअप करनी है। जैसे कि पोस्ट के लिए बोल रहा है तो senior pharmacopoeial associate, name, age, gender, marriage status, father name और परमानेंट एड्रेस, ये सारी चीज़ें जो दी हुई हैं इनको प्रॉपर तरीके से फिलअप करके एग्री करने के बाद में आपको सबमिट कर देने हैं। आगे का जो प्रोसेस है वो अगेन फॉरवर्ड हो जाएगा और देन के आपको जो फाइनल प्रिंट है वो निकाल के रखना है। आपको बाय फ़ोन नंबर और बाय मेल एड्रेस आपको चीज़ें बता दी जाएंगी कि किस तरीके से आपको इन वैकेंसियों के लिए आगे का जो प्रोसेस है वो रहने वाला है। देखो यहाँ पर आपकी कुछ फाइल्स भी हैं वो ऐड करनी है आपको, जैसे कि पीडीएफ फॉर्मेट में होना चाहिए, आपके पास में आपका एक फ़ोटो होना चाहिए, एज का प्रूफ मतलब आधार कार्ड या टेंथ की सर्टिफिकेट होना चाहिए और उसके बाद में लेटेस्ट एजुकेशन क्वालिफिकेशन की सर्टिफिकेट्स होने चाहिए, रिज्यूम होना चाहिए, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट होना चाहिए। और ये मैक्सिमम ये जो पीडीएफ में आप फाइल जो प्रिपेयर करेंगे ये मैक्सिमम ज़्यादा से ज़्यादा 10 एमबी की फाइल होनी चाहिए। तो एक पीडीएफ फाइल बना के सारे डॉक्यूमेंट्स की जो फोटोकॉपी है देन की स्कैन कॉपी है उसमें ये बन जाएगी फाइल और यहाँ पर ऐड फाइल हो जाएगा। इसी तरीके की वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को प्रेस करें, जिससे स्टेट और Central Government में निकली हुई फार्मा से रिलेटेड अगर कोई भी वैकेंसियों के लिए हम वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आप तक प्रॉपर पहुँच सके।